इस वीडियो में हम लोग रेलवे की अपकमिंग नई भरती 2024 के बारे में देखिए दोस्तो 2024 में नए साल में रेलवे में ग्रूप C वा ग्रूप D की बंपर भरतियां आने वाली है देखिए नई भरती का ग्यापन यहाँ पे रेलवे मंत्राले को सौप दिया गया है और वका रेलवे के जो नए अध्यच्छ हैं उनके क्या जवाब यहाँ पे आए हैं रेलवे की नई भरती को ले करके तो वीडियो को अन तक ज़रूर देखेगा और जो लोग चैनल पे नए हैं वो जलत हल चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा देजेगा रेलवे भरती की पलपल की अपडेट के लिए रेलवे बोर्ड अध्यक्छा से मिलकर अनुपम ने उठाया खाली पड़े पदों का मुद्दा नए साल में नई भरती के आसार देखे रेलवे बोर्ड के जो नव नियूक्त यहाँ पे चेर्मैन और जो CEO हैं उन से मिलकर अनुपम ने दोस्त हैं और आखिरे अनुपम है को तो देखिए बेरोजगारी को राष्ट्रिय विमर्ष का हिस्सा बनाने वाले और देश भर की युवाओं में मजबूत पहचान बना चुके अनुपम ने जय वर्मा सिन्हा को रेलवे बोर्ड के सिर्सतम पद पर पहुंचने वाली पहली महि माइं दी है जैसे कि युवा हला बोल में जो शामील है यहां पे दोस्तों अनुपम काफी नाम इनका है हमेशा इमुद्दा उठाते रहते हैं भरती को ले करके विभीन भर्ती को ले करके और युवाओं की बात करते रहते हैं तो जो नव नियोगत यहां पे रेलवे बोर्ड के जो चेर्माइन और यहां पे CEO निउक्त किये गए है जया बर्माशिन हाँ उनसे यह मिले है और दोस्तो यहां पे गयापन सोपा गया है इनके तरफ से और बधाई भी इनके तरफ से दी गई है अब रेलवे के छात्र के लिए क्या मुद्धा इनके तरफ स बैठक में अनुपम के अलावा सेवा निवरित IPS यशो वर्धन जा आजाद भी मौजूद रहें जो युवा हलला बोल आंदोलन के मार्क दर्शकों में से हैं अब इसमें देखेगा पूरी अपडेट सबसे पहले तो खास बातों में उपर ही लिखा गया हाइलाइट में कि नए साल में नई भरती के आसार सेकंड में दिया गया है भरती ये रेलवे सुरच्छा स्रेनी के 1.77 लाख पोष्ट खाली है ये दोस्तों बहुत बड़ी संक्या है और सिर्फ और सिर्फ सुरच्छा स्रेनी यानि कि सेफटी काटेगरी वाली पोष्ट की बात कही जा रही ह नोन सेफटी के तो बात ही अभी नहीं की जा रही है तो दोनों को मिलाकर कर देखाया तो बहुत सारे पोष्ट तीन लाख से जादा पोष्ट आपे खाली है तो अकेले सेफटी काटेगरी में इतने सारे पोष्ट आपे खाली है नए साल में नई भरती लाने की मांग की दिल्दी इस्तित रेल भवन में अनूपम ने रिक्त पड़े पदों पर जल्द भरती करने को लेकर बात की बैठक में अनूपम के अलावा सेवा निवरित आईपी एस यशोवर्धन जा आजाद भी मौजूद रहें जो युबा हल्ला बोल अंदोलन के मार्क दर्शकों में ह भारत के सुचना अयूग्त रहे यशोवर्धन जा आजाद आईबी के निदेशक और सुरक्षा सचीव जैसे बड़े पदों पर देश की सेवा कर चुके हैं और रेड़ी इतने बड़े-बड़े पोश्ट ए संभाल चुके हैं रेलवे बोर्ड की पहली महिला चेयर परसन जया बर्माशिन्हा ने अनुपम की बातों को सुना और आसवासन दिया कि जल्द ही इस भी सैपर सकारात्मक धंग से विचार किया जागा बड़ी अपडेटे हैं दोस्तों कि जो यहाँ पे नव नियुक्त चेयर मैन और CEO बने है चेयर हुमेन कहले तो यहाँ पे जया बर् अब यहाँ पे दोस्तों एक बात का गौर की जगा जो यहाँ पे रेलवे बोड के चेयर परसन और CEO होते हैं वो दोस्तों रेलवे के अंतरकत यहाँ पे एड्मिनिस्ट्रेटिव पोस्ट के सबसे बड़े पोस्ट पे होते हैं यानि कि सबसे मेन होते हैं यानि रेलवे मंत जी की बात कर लें तो वो तो यहाँ पे पॉलिटिकली सबसे मेन है ही रेलवे मंत्राले के अंतरगत पूरा जीमा इनके उपर है लेकिन दोस्तो एड्मिनिस्ट्रेटिव रूप से देखा जाए जिनके पास पाबर होती है रेकूर्मेंट को और हर चीज को ले करके यानि इनक के बीना तो समझे कि कुछ यहाँ पे हो नहीं सकता रेलवे मंत्री का भी एक तरह से योगदाम तो इसमें रहते ही या कि अगर एक कोई बात बोलें तो इनको तो मानना ही होगा लेकिन दोस्तों एक तरह से इनकी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है रेलवे की भरतियों क से बीचार भी किया जागा ये भी बोले गए है तो समझे कि ये बहुत बड़ी बात है कि इस बार दोज़र चोबिस में नए साल में आपको अच्छी भरति देखने को मिलेगी और जीतने भी पोश्ट खाली है उस पे दोस्तों बड़ी भरति आपको देखने को मिलेंगी से सासन प्रसासन में समझ और संबेदना बढ़ती है साथी युवतियों को सार्वजनिक जीवन में आगे बढ़ने की प्रेणा मिलती है भारतिये रेल में सुरच्छा सरेणी के 1.77 लाख पद रिक्त है अब इसमें देखिये तो यहां पे और भी चीज़े बताई गई है ज लेकिन इस पर परियाप्त चर्चा नहीं हुई कि भरतिये रेल में सुरच्छा सरेणी के 1.77 लाख पद रिक्त है अब देखिये यह बहुत बड़ी बात है जो की मुद्दा एक तरह से उठाया गया हलांकि हम लोग ने भी कोई कसर नहीं छोड़ी यहां पे लगता है ट्व पजीटिव ख़बर आप लोग के लिए है यहां पे 1.77 लाख पद खाली रिक्त है इसके बाद है जून 2023 में एक RTI के जवाब में पता चला की रेलवे में कुल मिलाकर 2.74 लाख पद खाली है इससे पहले दिसंबर 2022 में रेल मंतरी ने सदन में जानकारी दिती की 3.12 लाख प सेन्ता का भी साय है और खास करके वही दोस्तो safety category वाली पोष्ट को टार्गेट किया जा रहा है जो सुरचा स्रेनी के है खास करके असिस्टन लोको-पाइलेट हो गया टेक्नीचनवाला पोस्ट हो गया, जूनियर एंजिनियर हो गया, senior section ingi armز行 administrator के पद हो गया है इस तरह से NTPC में Goods Guard के पोश्ट हो गया है, आपका Station Master वाला पोश्ट हो गया, Group D में Pointsman के पोश्ट, Track Maintenance Grade 4 के पोश्ट, SNT वाले पोश्ट, काफी सारे पोश्ट हैं जो की Safety Category में आते हैं, इसके बाद यहाँ पे 2019 के बाद सरकारदवारा कोई नई भरती नहीं निकाली गई, पिछले लोक सभा चुनाओं से ठीक पहले आई, NTPC और Group D की भरतीयों को पांस साल होने को है, उस वक्त के ततकाली रेल मंत्री ने चुनाओं से ठीक पहले यह बादा किया था कि रेलवे के जरिये अगले दो साल में 4 लाक नोकरियां दी जाएंगी, लेकिन यह देखकर अत कर रहे उबाओं की उमर निकल रही है, वही करमचारियों की कमी के कारण, रेल कर्मी, भारी दवाओं और मानसी के तनाव में काम करने को विवस हैं, जैसे कि ELB वाली लगातार प्रोटेस्ट करें, आपको पता है कि इनको 12 से 14 घंटे घंटे तक दोस्तों काम पे यहां पे लगाये जा रहे हैं, जबकि मिनिममम 8 घंटे ही इनको काम करने हैं, तब ही 12 से 14 घंटे इनको काम पे लगाये जा रहा है, और लगातार इनके तरब से प्रोटेस्ट भी हो रहते हैं, इसका दुश प्रभाव जनता को मिल रही रेलवे की सेवा और सुरच्छा पर भी दिख रहा है, अब आके देखे फ्रेंट्स जो यहां पे में मांगे हैं, वो ग्यापन में क्या क्या रखी गई है, अनुपम ने रेलबोर्ड अध्यच्छा को कहा कि यदि रेलवे अपनी भरतियों में मॉडल एक्जाम कोड लागू करके बिख्यापन से लेकर नियुक्ति तक की प्रक्रिया नौ महीनों में पूरी कर ले, तो यह अन्य सभी भी भागों के लिए भी एक नजीर बनेगा, साथी अनुपम ने निमनलीखित मांगो वाला पत्र भी अध्यच्छ को सौपा, तो एक तरह से दोस्तों देखिए कितना बड़ा चीज है जो कि इनके तरब से एक म साल के अंदर अंदर भी सारा कुछ प्रोसेस कराके देते हैं, तब भी जोस्तों लगभग हर साल, चाहे हर दो साल में आपको नई भरतिया देखने को मिल सकती है, लेकिन ऐसा होता कहा है, लगातार पिछले दस साल हो से देख रहे हो, पांस साल बाद यहां पे नई रिकूर डिमेरिट एक तरह से है, तो इसलिए यहां पे जो चीज़ें कही गई है, उसको अगर फॉलो करती है इस मोडल को तब बहुत अच्छा होगा, और एक चीज़ जो यहां पे जो मांग वाली पतर रखी गई है, उसमें देखिए क्या-क्या मांगे रखी गई है, सबसे पहले रिक्त पड़े, 274,000 पदों पर जल्द जल्द बिग्यापती बिग्यापन जारी किया जाए, यह मांग यहां पे रख दी गई है, चेर परसंसे, रेलवे के जो हेड हैं उनसे, कि जल्द जल्द नोडिफिकेशन जारी किया जाए, भरती प्रक्रिया में मॉडल एक्जाम को ठेके पर यहां पर नोकरिया दी जारी है, भले एक साल के लिए, दो साल के लिए लेकिन तब भी अगर इनके काम चल जा रहे हैं ठेके पर नोकरी करबा करके, तो क्यों ही नई रिकूर्प्मेंट निकालेंगे, तो इसलिए यहां पर बहुत बड़ी मांग भी एक तरह से है और खास करके इंजिनिरिंग वाले चातर के लिए बहुत अच्छी पहल एक तरह से की गई है, देखिए, क्या होता है रेलवे में दोस्तों, कि हर साल जूनियर टेकनिकल एसोसियेट के पोस्ट निकाले जाते हैं, जो की ठेके पर दो साल के लिए होते हैं, और ये दोस्तों जो बीटेक वाले होते हैं, उनको ये मौका मिलता है, और कौन से पोस्ट के बराबर माना जाता है, जूनियर एंजिनियर के पोस्ट पे और सिनियर सेक्षन इंजिनियर के पोस्ट के बराबर माना जाते हैं, जबकि सेलरी कितनी मिलती है, मातर 25 आर और जूनियर एंजिनियर चातर के साथ धोका कर रहे हो इसलिए यहाँ पे बिल्कुल कटोती नहीं होनी चाहिए इंजिनियरिंग के पदों में और JTA और यह सब जो पोस्ट है इसको बंद करके रेगुलर इंप्लोई की भरती कराए जूनियर एंजिनियर सेक्षन इंजिनियर एस सब की भरती यहाँ प इसमें गृ्प T को छोड़ दिया गया है गृप D के भी पोस्ट है दोस्तों जो की काफी यहाँ पर और प्लस पॉस्ट है जिसकी वेकनसी काफी जादा हो चुकी है करई पांस साल से भरती नं निकलने के कारण जो अंधिक्तम पार कर गये हैं उनके लिए नई भरती में तीन साल उम्र में छूट मिले देखिए जैसा कि डिमान चल रहा था कि अगर रेलवे यहाँ पे नोटिफिकेशन में खुद से ही तीन साल का एज में रिलेक्षेशन नहीं देती तब प्रोटेस्ट होगा और यह चीजें दोस्तो पहले ही ग्यापन पास भी वार्सिक भरती कालेंडर हो जिसका सकती से पालन किया जाया और यह जो हमारी लगातार मांग चल रही थी यहां पे एक्जाम कलेंडर की उसका भी मांग कर लिया है ग्यापन के तोर पे यहाँ पे भरती कलेंडर भी इसी के तरह होनी चाहिए तो दोस्तों यह जो छात्रों की भरती को ले करके यहाँ पे साहसिक कदम इनके तरफ से जो उठाए गए हैं और जो यहाँ पे खास करके रेलवे के जो चेर वुमेन और जिनको यहाँ पे CEO जो है उनको यहाँ पे ग्यापन सौप आ है रेलवे की भरती को ले करके यह दोस्तों काफी अच्छी पहल एक तरह से है और छातर में एक नया जो यहाँ पे पैदा करेगा लेकिए फ्रेंड्स नोटिफिकेशन तो दोज़ार 23 में देखने को मिली नहीं नया साल आ चुका है तो यहाँ पे नया साल में ही भरती देखने को मिलेगी और इलेक्शन से पहले ही maximum possibility है कि यहाँ पे नहीं भरती देखने को मिले यहाँ पे पांच बड़ी भरती की मैं जिक्र करना चाहता देखे जोन भाजबी में डेटा आपको बताऊंगा जो की रेलवे मंतरल ने और रेडी जारी कर रखा कि किस जोन में कितनी कितनी वेकेंसी है वो सब कुछ मैं बताऊंगा वीडियो को थोड़ा और आगे तक देखेगा ताकि आपको सारा डाउट क्लियर हो सके सेकेंड जो पर जूनियर एंजिनियर और सीनियर सेक्षन इंजिनियर की पोस्ट पर भरतियां देखने को मिलेंगी इसी पोस्ट में दोस्तों आपका CMA का पोस्ट होता है और DMS वाली पोस्ट होती है इसी के अंतरकत आपके आने वाली है तो लेवल 6 लेवल 7 में आपका RRBJSSE हो गया थर्ड जो बड़ी पोस्ट आपको देखने को मिलेगी बड़ी भरती देखने को मिलेगी वो दोस्तों RRC Group D की भरती देखने को मिलेगी अगेन अभी देखिए Group D की recruitment चल रही है लेवल 1 माली लेकिन फिर भी 2019 की ही तो ये recruitment है जो की इतना लंबा खीचा चला आ रहा है उसके बाद भी तो काफी सारे पोस्ट यहां पर वेकेंट हो चुके है safety category के तो वो तो भरनी ही भरनी है railway को इसलिए यहां पर लेवल 1 Group D की पोस्ट भी अच्छी खासे नंबर में आपको भरतीयां देखने को मिलेगी 15,000 प्लस पोस्ट हो सकते है करिब करिब जब भरती दे 25 का आ पोस्ट आपको देखने को मिल सकती है फिप्त यहां पर जो बड़ी भरती आपको देखने को मिलेंगी वो तो आपको देखने को मिलेंगी NTPC के पोस्ट पे और NTPC का यहां पर जो गूट्स कार बाला पोस्ट है वो बहुत खाली है और प्लस यहां पर स्टेशन मास्टर का दोस्तो इसकी भी बहुत ज़रूरत है रेलवे के अंतरगत जो खास करके सेफटी कटेगरी वाली पोस्ट है तो इसक तो सबसे पहले जो जिम्मेदारी है और जब आप देए रेलवे को भरने की वो दोस्तों सेफटी कटेगरी को ही फोकस करके चलेंगे क्योंकि GDC में भी आप लोगों ने देखा कि सेफटी कटेगरी वाले पोस्त को फोकस किया गया उसी से तो ज्यादा तर दिक्कत हो रहा है रेलवे में इतने नहीं आएंगे तो सेफटी कटेगरी वाली पोस्त में देखने को मिल सकती है और नोंसेफटी कटेगरी को अगर नहीं भी देते हैं तो सबस aliens no-sats घब सकते हैं तो हो सकता है कि इस बार जल जल दें या फिर आगे के साल में इत दिनों में यंकुछ महीनों के की मैं बात करूँगा जो कि यहां पे दोस्तों पैरा मेडिकल काटेगरी का जिसका अपडेट मैंने कुछ दिन पहले दिया था तो पैरा मेडिकल काटेगरी में बहुत सारे पोस्ट है मेडिकल काटेगरी की यह पोस्ट होती है इसके भी बड़ी भरती आने वाली है करीब करी 2019 में आई थी तो इसके पोस्ट तो खाली है लेकिन यह में लिए है कि non safety का टेकरी में आता है और non safety का टेकरी को भारने में दोस्तो railway यहाँ पर ज्यादा देर ही करती है जल जल देती नहीं है तो मान के चल सकते हो कि अगर इतने पोस्ट खाली है तो आने की तो उमीदे हैं जो कि कयास लगा के रखे है चातर इतने साल में नहीं आये तो लेकिन इसका अभी उमीद कम लग रहा है तो जैसे ही नोटिफिकेशन आते ही इसके रिगार्डिंग अपडेट करूँगा अभी हम लोग देख लेते हैं वैकेंसी का डीटेल क्या खित की इस जोन में कितना कितना वैकेंसी है जो की रेलवे ने ओफिशल डेटा दिया था देखे फ्रेंस रेलवे मंतराले के तरफ से जो यहां पे अपडेट दिये गए थे भरती को लेकर के और वेकेंसी को लेकर के जोन वाइज वो कुछ इस प्रकार से था एक जुलाई दो हजार तेश तक के डेटा यहां पे दिये गए है जिसमें बात करें तो जोनर रेलवे यहां पे दिया गया है गजेटेट पोस्ट जो की खास करके ग्रूप A और ग्रूप B की पोस्ट आती है और यह दोस्तों डाइरेक्ट रिकूट्मेंट नहीं होता है RRB, RRC से UPC के थ्रू होता है तो इसको तो छोड़के चलिए क्योंकि मैक्सिमम जो रेलवे की त्यारी कर इस कोषट रेलवे भूनेसर में 8114 पोस्ट खाली है इसके बाद देखाजाए तो बारहाजारी कर चुन में बात करें तो 12,365 पोस्ट खाली नॉर्धर रेलवे देल ही जोन में देखे 32,460 पोस्ट जानी जो भरतियां आएंगी फ्यूचर में दोस्तों और जो अपकमिंग भरतियां है गुरूप सी वाली मैक्समम पोस्ट उसमें सबसे जादा एक तरह से का सकते हो कि नॉर्धर रेलवे से वैकेंस जोन में बात करें तो 13,432 पोस्ट खाली है गुरूप सीवा गुरूप डी के साउधर रेलवे चन्ने जोन में बात करें तो 15,240 पोस्ट खाली है साउथ वेस्टर रेलवे हूबली जोन में बात करें तो 4,843 पोस्ट खाली है इसमें काफी कम पोस्ट खाली है वही बात करें बहुपाल जोन तो 11,142 पोस्ट खाली और वेस्टर रेलवे में बात करें अहमदाबा जोन या फिर मुंबई जोन तो वेस्टर रेलवे में 25,597 में यानि कि यहां भी अच्छे कासे पोस्ट खाली हैं और इसके बाद प्रोडक्शन यूनिट और अधर यूनिट मे मिला करके और 177 लाग 1.77 लाग तो अकेले दोस्तों यहां पर सेप्टी कटेगरी वाले पोस्ट खाली हैं यहां पर बात कपी कही गई है तो ध्यान दीजेगा यह जो डेटा दिये गए है रेलवे मंतरले के तरफ से 1723 का दिया गया है और अब तो 2024 आ चुका है तो 2023 वाले क जो यहां पर रिटार्मेंट लेंगे करीब करें 42 सजार के आसपास इंप्लोई उसको भी तो एड करना होगा तो समझे तीन लाग तो ऐसे भी दोस्तों क्रोस यहां पर कर जाएंगे तो हर जोन में ठीक ठाक नंबर और पोस्ट खाली है दोस्तों और नए साल में आपको करना के रखिए और जो ग्यापन सोपे का है परसनली दोस्तों चेर वुमेन के तरफ से जो अपडेट यहां पर दिये गए जो यहां पर साकरात्मक विचार के तहत वो चल रही है तो इसकी एकोर्डिंग लग रहा है कि खुशकबरी तो जल्द आपको देखने को मिलेंगी जैसे ही भरती की नोटिफिकेशन आती है सबसे पहले आपको अपडेट करूँगा चाहाँ शॉर्ट नोटिस या फिर कोई भी सेंट्रलाइज इंपले में नोटिस आती है आपको इनफर्म करनाँगा इसके उपर आपको क्या करना है जरूर कोमेंट सेक्शन में बता सकते ह वीडियो को जासाथ दोसों के साथ शेयर करती जगा चलिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में नेक्स्ट अब्लेट में